आज हमारे सब्सक्राइब आज हमारे साथ इस कारे का में पुस्तित है अकुल आहीं बलके पूरे विदर्वों में प्रक्यात सेक्स और को मन रोग विशेशा के डॉक्तर दीपक केड़कर राक्टर साब आप आपने इसका विशेश हैं सेक्स इसके उपर काफी लोग बूलने में हिच्किश जाते हैं और कोई कारे करम अगर आपके तो काफी अच्छा नहीं माना जाता है तो ब्ükलिक uhm आप कि समयदा सेलोर कि अभी पैदा हुए काहीं गयता है। मगर हमारे यहां ऐसा उपनली सेक्स के बारे में बात नहीं किया थी, बलते कि नहीं नहीं, वह एकदम मतलब सब जो ऐसे हस्बंड भाइट भी बढ़े है ना, पती-पत्नी बढ़े हुए है और आपस मैंने पास में बढ़े अच्छी बाती भी कर रहे है और उदर से बच्च कि अगर डिप्रेशन में जाता है तो नपन सिंकर्टू लेकर लेकर सबसे ज्यादा उसके मन में एक भावना बच्पन से लेकि जवानी मेरेकि जब उसके बात भी कहीं तो भी चाहिक इतना भी सक्ष्ण पूरूस उसके मन में कहीं ने कहीं तो यह बात आती है कि मुझे प्रिशन में में यह कुछ तभी भी बहेंकर लिमारी हो गई है और अब अभी आदमि में नहीं रहा अभी मैं पूरूष नहीं हूगा मतलब वो ख्याल भी आ गया है, तो उसके दिमाद में पुरा चलो रहतर है, तो उससे वो डिप्रेशन में जलिया, उससे वो एंक्षिस हो जाता, एंग्जाइटी, घबरा, पेचेनी, जिद्दा, और वो होने के बाद में, अभी मैं कर सकूंगा कि नहीं कर सकूंगा, मैं मेर कभी कुछ हो ने, उसका परफर्फर्वेंस हो ने, एक बर करने ही साया, उससे वो फिर नाद जाता, और आपन होते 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 और वहरा में जलिया जाता कि अभी अपन कुछ काम के ने रहे और नकु सकत वाते रहाते हैं, जो खीज है वो फतनी पर निकालना है, बत्च्छी कि युगों में भी उसका बर्मान पाई जाता है। हाँ, ऐसा है रेखो, कि सेक्स कर नहीं सकता, मतलब लिंग में शिथिल हो जाना, या उसमें वो परफॉर्मस नहीं कर सका, और अंदस उसमें कम जूर्य आ एकूँा हो सकता है कि एक तो 35 साल के नीचे समझो हो जाता है, इसको ऐसा है। कि उसके कारन अलग हो सकते हैं. और 35 साल के बात भी में समझा उसके कारन हो सकते हैं. जैसा युवग में जवान लोगों में बच्चे हैं तो बच्चे जैसा यूजी आशकल तो ऐसा हो जाता कि 13, 14, 15 साल के बच्चे उनको sex characteristic आना शुरू हो जाते हैं उनके sex भावना शुरू हो जाते हैं जाते हैं तो बहुत ही ग्यान लोगों को हुआ हैं और फिर उसको भावना निर्मान हो जाती है तो सब देखके देखके और फिर उसमें वह कहिना कही जाके कोशिश करता है और कोशिश करगे वहां फिल sì ने कर सकोना जाए। उसके नजेर में किछ जाए। को ड़र लगता है और वह ढयएक्षिन लेता है अब फिर वह जाता है। जानकर अधकरणा ग्यान होने के तारव इस पर गार्गी समझ से आसा होता है तो समझ जाना कि यह साइक अजिगल मांसिक कारणों की वज़े सा इसा हुआ है उसके लिए शरीक कारण नहीं है मांसिक घटिस साल के वान तो मांसिक नहीं है मूटा मूटा हिसाब में आपको बतार जानकर आशाक जानकर नहीं मुझा जानकर जानकर करण मांसिक लिए उस मितलब कि उसको आगे यह समझ जा सकता है तो साइक बचलोगे कारण में भी गोही है कि भाई एक तो बच्चलों भी नशा करते हैं, उसके वज़े से उसको एक शराब पिना, स्मोपिंग से भी ऐसा होता है, और तफिर रात-रात जगना, और शादी होने के बाद में भी ऐसा टेंशन, बहुत प्रेशर, अभी ऐसा है कि IT डिपार्टमेंट में कोई काम कर रहा है लेकि information technology है, बटवड़ी company ने हितना काम का stress है, बहुत प्रेशर काम का है, और सुबह से लेके शांत मतलब काम करो, दोड़ो, भागो, इधर जाओ, फिर competition, दफ competition है, तो उससे क्या होता है कि stress काती आता है, और stress आने के बाद में वो ऐसा घर आके एक दम थक जाता है, अग आता है, तो उसमें समझे उसने कोशिश केया, सिक्स करने की, तो उसको जमताने है, और रहता है, तो जमाने पिर उसको फिर हो जाता कि अभी कुछ तो भी प्रावल्म हो, तो दुसरा है कि anxiety है, anxiety, नियुरोसिव माब की जो बिमारी होती है, तो वो बिमारी से पति पतनिका नहीं पतने से भी उसको जमता नहीं है, करकम नहीं कर सकता है, या फिर घर में काफी सारे लोग है, उनको प्रवजी मिलती नहीं, कभी-कभी तब ऐसा हो दा है कि एक ही कमरा है, एक कमरे में पाइडिशन डाला एक पड़ देगा, उदर माबाप है यह लड़का उसकी पतनि है, तो उसमें फिर उसको इतना यह रहता है, मतलब freedom नहीं है, pressure है, तो उसको नको सकत वा जाता है, तो 35 साल की नीचे समझा ऐसा हो गया, तो उसको देखना बढ़ता कि इसके दिमान में क्या लोड़े, क्या डेंशन है, कुछ गलत फिमिया की रहती है, गलत फि उसको नको सकत वा जाता है, तो उसके वारे गलत फिमिया है, कि मुझे नॉक्चरमल उसको emissions होते है, मतलब सपन दोश बोलते है, तो सपने में उसका वीरे बाहर निकलता है, तो सपने में में बहुत वीरे बाहर निकल गया है, अभी मैं काम का ने रहा, इसलिए उसको आ सकत है, या संदास करने के समय, लेटरिन करने के समय बीरे बाहर निकलता है, तो उस समय, तो मैं उसमें भी काम का ने रहा, या मैं कहीं वेश्या के तरफ गया था, मुझे अभी HIV हो गया, ऐसा उसको डाउट लगता है, और मैं काम का ने रहा, या वेश्या के पास में जाता है, दिए रहता है। उसको वहाँ जमता है। फिर वो बोलती है कि तू काम का नहीं है। तू चल जाए। पर वहिश्य ने एक बार सर्टिफिकेटेट दे दिया। उसके तू काम का नहीं है। यह बिरा जाता है। और मतला आगे ऐसा आपने जो पुछा हो कि 35-40 साल के बाद में पहरी बार समझा ऐसा हो गया उसके कि भई अभी नपू सकत वाया हुआ और अभी मैं अभी तक कर रहा था अभी नहीं का रहा हुआ तो ये तो मानसी कारण वही भी हो सकते हैं बाद में रबने को ये देखना पड़ता है कि शैरिली कारण कुछ है कि बदन में कुछ तकलीव है कि उसके वज़े से हुआ तो उसमें ही होता है कि smoking के वज़े से हो सकता है नमर दो शराब पीने के वज़े से होता है ऐसा बोला जाता है कि alcohol it increases the desire but takes away the performance मतलब शराब से क्या होता है कि sex करनी की इश्चा बहुत जाला होती है मगर नहीं कर सकते है तो उसके वज़े से क्या होता है कि जो खुन जिसमें बैयता है मतलब जो जो ब्लेड वेसल से उसका अंदर का जो है ना तो इसका ब्लेड फ्लो होता है, उसका आकार कम हो जाता है, उसका ब्लेड प्रिशर की गोलियां खाने की वज़े से भी कुछ होता है, फिर कुछ लोग उनको मतलब पीछे में कुछ बिमारी हो गई या कुछ मार बढ़ गया, तो उसकी वज़े से वह कर नहीं सकता है, तो इसको तुमर है पीछे, गठान आए हुई है, या दिमाग में कोई प्राब्लम आया हुआ है, उसके वह ऐसे नहीं कर सकता, या नसों में कोई कमजुरी आई पर उसको पीछ देखना पड़ता है, वह उसको और कुम सी दूसी बिमारी है कि जिसके वज़े से नहीं कर पाथ, फिर दूसरा हो रहे गए हिसमें कि उसको मांसी कोई बिमारी है, बनो विकार है और उसकी गोलिया खाडाया है तो उसकी वागे से भीकभी हो सकता है, सेक्स म हमारे जो दर्शक के काले कम देख रहे हैं, उससे निवेदे करना चाहूंगा कि अपने मन से कोई धार्ना बना ले, इसके लिए सही मनोची के सक्के बाद जाए, अपना उप्चार करे, क्यों अपने लोगों ने कही दिया या अपने मन में आप बना लो, ये बात गलत है, तो आप इसके बाद आईसी कोई भी धार्ना न बनाए, और अपने जो भी आप मनोची के सक्के बाद जाना जाते है, उनसे जाकर उनकी सवा ले, राकर साब जैसे अपने अपने ब्लाट प्रेशर हो गए, बताए तो कोई अगर हार्ट का पेशेंट है, वो भी सेक्स कर सकत यह अटक भी आगया है, तो एक बार उसका रेस्ट की काफी दिन होगे, इतिना पते महना पर, जैसा बोला है जैसा बोला है दोक्टर को उसको अधीकल एडवाईस है कि आराम करो, बाद में वो कर सकता है, तिकि सेक्स करने में मतलब वह एक तरह की एक तरह की एक्सराइज ह करो तो उसमें फिर सेक्स करने के लिए डॉक्टर में पर्मिशन दे लिया है बाद में वो सेक्स कर सकता है उसमें को इसी परेशानी होती नहीं है आप बहु प्रतिवा के धनी हैं आप एक सेक्स हो पुछिशन के द्भाई साथ मौनोविकार अध्य भी है आप नशामुक्ति का भी काम करते हैं आप हिप्नो थेर्पिस भी है एनलपी से ट्रेनर भी है साथी साथ बीजनेस कोज भी है मोटिवेशन इस्पीकर भी है तो इतना वहां तो सब तरगहिए पशनाते मतिस वह मारा कि अगारी है थियुक्ति रिचादार है तो वूए सकते हैं और रहेकि उनका हम हिलाज करते हैं उसके लिए हमारा के भी हास्पिटल है ये थि वो घर जा के काम कर सकते हैं, कमा सकते हैं, पेशेंट की आच्या करने के लिए हमारे यहां रखते हैं, बातमेमननको इतलाह करते हैं, व आकए उनकोु ले जा लेआ रहता। यहाँ बिना इसेदार का हमारा हस्पेटल है. ऐसे भीर हमने नंदपुर में भी हस्पेटल होगा है, कुना में भी हस्पेटल है, ठान्या में हस्पेटल है, और रहर जगा फिर भी हम Ohio sapitles में patient लोगों के पेश्य कर्थे रहें. मेरा इसे इप्श है, मेरा मेरा context है, sandrbhai काम करना, वह यह है कि भारत में हमारे देश में, यह देश हमारा मनोलोग मुक्त हो जाए, हमारा देश नशामुक्ति पूरे देश में हो जाए. क्या होता है कि एक इती हिम मनोविकार इससे घर में हैं, मनोविकार होआ है, किशना पर करो तो कम से कम 20 लोग एफेक्ट हो जाते हैं चीज़ पर किशना तो वह संबब हैं किशना खरता हूं अर। मुटिवेशनल स्पिकर हूँ, जिसमें जैसा ट्रांस्फोर्मेशन का एक workshop लाइन मार करके आपने नाम सुना हुना, तो उसमें मैं समिनार है, उसे समिनार लीड करता हूँ, फिर लोग बिजनेस के लिए पुछते, बिजनेस ग्रोथ, बिजनेस एक्सपांशन, उसके लिए बिजनेस कोचिंग उनको करता हूँ, फिर मोटिवेशनल स्पिकर हूँ, यहां लोग कोई students है, 12th में student है, 10th में student है, उनको मोटिवेशनल स्पिकर करके आपने जाता हूँ, यह भी मेरा कॉंटेक्स है कि लोगों को financial freedom मिले, आर्थिक सुबत्ता हो नहीं चाहिए, उसके लि मिलेगा, नंदा करके, तो वो भी हम करके परसम मैनेज होता है, क्योंकि बैनेज करना चीए, और वो करने की इच्छा है, तो हो जाना मैनेज कुरां चीए, और आप आई गये तो एक मनों लोग वीशे शेक है, तो ही, इससे हम शादिक तो नहीं कह सकते है, किसली को को जैसा पैसा कमाने का रोग होता है, किसी को अपनी सुंदर्दा का घमन दोता है, किसी को इस पर भी कुछ हो सकता है, जैसा, कहने के दात पर यह है कि किसी में हर वेक्ति है, कोई भी ऐसा वेक्ति नहीं है, जो जिसके आमने कुछ पागत्पन के मानसिक रोग के लक्षन नहीं, इत अब्जर्वेशन करना परता है, जैसा एक तो घर के लोग रिपोट देते हैं, उसको कोई प्रावल्लम में नहीं को अब्जर्वेशन करते हैं, उसका बातचीत करते हैं, तो बातचीत में समझ जाता है कि यह थोगा सा इदरुदर हो रहा है, गड़बर, अभी वो एक्सपेर काउंसीलिंग करने जोत जाता है, रहा है, पत्तेलों बिदोमों की यहाँ बाता कि यह खेलए एक यहाँ पदों बिदोमों गरयते हैं, यह ठीजसिए बढ़े कि लेंधों बेड़ में ऱहम और दोनों को counseling करता हूं और क्या क्या जाए है जिसके वजे से इनका यह problem का हल हो जाएगा क्या धिज्ञ होना जरू है जम्र निकलता है gathering का वाइ को पत्तिर ने किस उमर तक कर सकते है je अंह OFFIC氣 m Him fire video को हमने भी थोड़ी बड़ी हो समस्थ क्रीज क्या। अब बच्चे बड़े बड़े भोगे महस्तिक धरम जो भी खत्म होते हैं। अब 32 साल हो गया उमर अभी अतना सब सब जूस निकल गया है। अगेंडिया वारंटी। खतम होगता है। और अगेंडिया मुझ हम थे पिर बूरें। आपकन तिना मोगों को दूरों को लगता है। अगेंडियां। गती हैं, तो जब बूर्ण तो हमागते हैं, आपकन थे यहां केशा का हैं। जञार में लोग शादी करते हैं कोई सेश्क करते हैं और पत्ति पत्नी के वीच से क्रेम और सामन जस्ते होना बहुत ज़रूरी है क्या दोनों के बीच में पट्टा नहीं है। और अभी मेरे पास में कितने आते हैं, कि पेर उंका दोनों के चोटी चोटी बात के ऊपर प्राब्लम होता है। चोटी बात मतलब हैसा ही कि तुन्हें मुसे सभरे चाय नहीं दिया। मैं कमाता हूं, तुन घर में बैटे रहती है, तुन कुछ नहीं करती है। तो आने के बाद में मेरे पहर दबाना चीए, चाय पिलना चीए, नात्य जनना चीए। पर कुछ तभी ऐसे छोटी बात के ऊपर पर शास बहु का जगडा वो घर में चलते रहता है। और फिर वो बहु अपना घरदार छोड़के वो यहां आयो ही है, ने घर में। और फिर उसको छोटी बात के उपर तकलिफ हो गई, तो उसका भी दिमाग ठीकाने पर रहता नहीं। फिर छोटी बात के ऊपर जगडा जिंजट चलो हो जाता है। इसके लिए जभी-कभी इनका इलाज करना है तो पती-पत्नी का होना जरूरी है, उनका संघर्ष जुआ है। वो यह जी मेल जूलके रहते हैं, तालमिल उनका अच्छा हो जाता है। अच्छा हो जाता है। तो यह प्राब्लेम तो वैसे हो। प्रक्ण साब, पिछले कुछ सालों में जो यौन अबरात की गटना है, वो काफी बढ़ गई है। तो आप एका मनुची किस्तक भी है, एक सेक्स रूख भी है। तो आप क्या लगता है? इसके कारण जो है वो मेंल अभी जो शोशल मेडिया, वो काफी मात्रा में उसका कारण हो सकता है। अब आज ही मेरे पास में रोज ही चलो अभी तो इतने दिन वे तो एक दिनाड दो दिनाड तो आते रहते हैं कि फेस्बूक के उपर दोस्ती होगी और लड़का कहा कहा है मालम में क्या जारता मालम में सब जूटा है और वो प्यार में पढ़ जाती है और फिर मतलब शाजी में तक बात आया थी और लड़का एक बार क्या है वो उसको बोलते है प्रेम्रों हम बोलती है प्र जब प्यार हो गया ना तो फिर वहां ऐसा कुछ नहीं रहता उसमें कि यह लड़का कमाता है नहीं कमाता है उसे बराबर मतलब रखेंगा कि नहीं रखेंगा ऐसा लड़क अगर यूटूब के जाते हैं या सर्च करते हैं तो हजारो साइड ऐसे खुल जाते हैं जिसमें पॉर्म फिल्म है या ऐसे कुछ वहते हैं कितने साइड से कितने रिजर्स मिलेंगे जीजिए मैंने भी मैंने काफी सारे YouTube के उपर मेरे भी वीडियो है में अगर मैंने उसमें एकडम क्लिर्ली साइंटिफिक मैंने वहां इंफर्मेशन दी है आपको जो इंफर्मेशन मिलेंगे YouTube पे जो भी वीडियो है उसमें तो वह अनदी वह वाई-वाई-वाई-ई-वाई-जीवंतर की किताब है वह किताब में भी सब पूरा साइंटिफिक इंफर्मेशन में दीवी है रों मार्केट में उपर लगता है वही धार्ना मन में बुटते हैं यहां पर जो स्वभाईक आनन्द है तो कहें तो भी विलुक्त हो जाता है राक्र साब आप इतने बड़े विशेशग्य कई छेत्रों में काम कर रहें कई सालों से काम कर रहें मुझे लगता है कि फूरे विधर्व में कोई आपके नाम से आप परचीत होई राक्र साब आप मुझे बताईए कि शिक्षा में सेक्स विशाय सामिल कर रहें कितना उची था या तो क्या मतलब उसमें सवाले ने करने से एजुकेशन में नहीं किया है तो बच्चे तो पड़े वो तो एक बार वो लड़का लड़की उमर में आ गए तो उनका जो केमिकल लोचा है सेखी विवाही जीवन के लिए अनाख्ष च्चक के भूग है तो सेक्स का ट्रया है वो यही के ब्रावरług निजया जो का मस्हाचती में में खक्क्त कर सबसा हो इसने कि अभी क्या हो गया है कि इसके लिए काफी सारी दवहीं हैं, आयुरुवेद में तो बोलते हैं कि इसका पक्का हिलाज हो जाएंगा, मकर ऐसा कोई अभी में भुषेत में मालमने कि इसके पक्का हो जाज हैं, ना अवधि में हैं, अलोवधि में काफी सारी दवाईयां, मतलब अच्छी काम करती हैं, ऐसा भोला हो जाएं, शिल्देना फिल अभी उसने तो बहुत क्रांथि कर दिया, ऐसा देखा जाया तो, यह काफी लोगों को उसमें फायदा हो जाता है। 50 तब कराम के गुली आती है, इसमें भी आजनी है कि गुली खाय तो एकडम सेख्स आ जाएंगा। आजना। वह काम केड़ा कर सकेंगा या समादम कर सकेंगा। सब्सक्राइन तो वह तो यह तो फोटाहिए कि आपका मस्तिश का शांत होना चाहिए और अपस में बहुत हुना चाहिए उसके बाद आप पहले वो जरूरी है बाद में फिर जो करना होगा। तो हम फिर उसमें देखते हैं कि उसका उसका शुगर मात्रा है, मतलब ब्लड लेवल, वो परावर मतलब लेवल पे है क्या, ब्लड पेशर बरावर है क्या, गुली ब्लड पेशर के जाल वे वो बदलो, फिर सिल्दा ने उसको गुली देखो, उसको हम एक Masters and Johnson नामके दोनों husband-wife थे, Masters and Johnson, Master and Johnson husband-wife ने एक ऐसा system ने काला treatment, counselling का, तो वो हम करते थे, समझे कोई बोलते हैं कि हमको गुली ने होना, हमको दवा ही ने होना, हमको counselling करो, तो फिर Masters and Johnson का एक टेक्निक है, कि यह जो नकून सा कत्व इसका इलाज कैसे करना है, तो वो टेक्निक से इलाज हम करते हैं, फिर उनको husband-wife को बुलाते रहते हैं, एक दिनार, दो दिनार, तिन दिनार उनको बुलाते हैं, उनको guidance करते हैं, और guide करके फिर उनको, मतलब उनका जो problem हो ठीक हो जाता है, फिर डूसरा कुछ है कि जनको sildenafil से भी फायदा नहीं होता, sildenafil नमके लिए बुली है, उससे भी फायदा होता नहीं है, तो फिर शिस्न में एक injection दिया जाता है, जैसा diabetes के लोग जो है, जिनको diabetes है, वो छोटा injection खुझी लेते हैं, वैसा injection है, पैपवरीन नमका, वो injection शिस्न में दिया जाता है, और आदमें खुद ले सकता है, तो उसमें भी erection आके उसका समागम है, उसका सेक्स है, वो हो सकता है, तो भी फिर लोगों को recommend करते हैं, कि अभी सब तरह का इलाज करके ठक गया भी, और कुछ फाइदा नहीं हो रहा है, नर्स में, मतलब नसों में कोई कमजूरी आई है, या जो मतलब खुन की जो वेसल से, ब्लेड वेसल, उसमें कोई कमजूरी आई है, तो पैपेवरीन के injection देते है, तो उससे लोगों काफी कर ठेखा करें, भी खाइदा हो जाता है, और ये एरिया काम करना लगता है. Q general Pagore Inspector Saab, Šejakas का सही समय क्या होता है, प्रॉब दूब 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 बच्चे बड़े हो गए, तो फिर बच्चे सोने की राइट रखे रखे रखे, तो बच्चे कब सो जाएंगी, और बच्चे सोने के बाद में भी आवाज ने आने को होना, करके एकदम इतनी शैंन खे पर इे हैं और बच्च्चे कर सकता ही, और मुक'mand के रहिए तो सब्सक्राथ से राखे रहता हे खिलियाएं और उसमेंесс्ट और जब वो उट जया तो उसको जो मंद में ऐसा शॉख बढ़ता है और वहां से पिर उसका शिस्न पात्रटाना बंद कि बच्चा उट जाता है और फिर उसको कुछ तभी करके शुला और कुछ तभी चुपाऊ और फिर जो धक्का है तो इसलिए हमें हर दम की बोलता हूं कि एक बार बच्चे समझो दो-तीन साल के हो गए तो बच्चों को कमर में सुलाने कही नहीं है कभी भी नहीं है कि उससे अब उसमें जब काम करमा जालू करते है तो उसमें बीच में ही कटर नश्टा हो जाता है तो जो शिसने वो रूस हो जाता है अब उसमें दिमाग का कभी सारा खेल है अब दिमाग की ठीकाने पर नहीं है कुछ न कुछ विचार चालू है तो फिर यह ठीक रहा तो नीचे ठीक रहे है यहां टेंशन है तो नीचे लूसने रहे है यहां लूसे तो नीचे भी टेंशना है यहां लूसे तो नीचे भी ट कोई सुनेगा, बाजु कमरे में कोई सुया हुआ है, या कोई आने का डर हो, कोई सच्मूच आ गया है, या ओफिस के विचार है, दंदे के विचार है, को ऐसे विचार आ गया है, तलिन था की जो कमी, जहाँ पर भंग हो गई, वहाँ पर वहाँ मतला, he is not present to the present, वहाँ वह enjoy मतला है, फिरकिर हाँ और बाजु को निजीन करके बन आवल है, या बाजु कहँ मतला हो गारा, खिशनमें है उसमें और प्रवल्यम निकाली, जातמה करन तो होता है, ये कहां कि पत्नी के साथ नियुक्त नी जमता है, वें अगरप में अधिक अभी जम रहा है, पतनिक ऐसा आपमें बाहर जमता नहीं है, इसके मतलब ही उसको बाहर डेंचनम आरा, दर लग रहा है और दूसरा ऐसा वाद है कि बाहर जमता, घर में जमता नहीं है कि क्या बात है रोज घर-घर मतलब रोज घर का खाके खाके बोर जाते है तो अगमी बाहर का अच्छा लगता है कभी गए तो इसलिए फिर मैं रहं ले बोलते रहता हूं कि घर का भी जो है वह आप नए-एफ टेस्स से जैसा खाना लग-अलग बना सकते है वैसा नए-एफ आप शेक्स कर सकते हैं ताकि उसमें नाविन नेता रहेंगे कुछ तो भी नहीं है ताकि फिर वह बोल नहीं हो जाता है और बोल रडम से फिर नपन सकतो उसको आ जाता है पुछ लोगों में ऐसा पड़ो लेपन की आदत होती है कि एक पचास-पच्पन साल के होने के बाद कुछ लोग ऐसी भी देखे जाते हैं जो अंदर से कुछ कम जो हो रहते हैं लेकिन वह बाहर ऐसी बाते करेंगे कि आज भी मेरा कोई हाथ में पकड़ता है तो यह कुछ मासिक रोगी के रख्शन होते है कि खुद को सुरिष्ट बताने के लिए मैं कितना मतलब मर्द हूँ और मैं ऐसा कर सकता हूँ जैसा शादी के बाद में हाँ और एक बड़ा कारण है कि शादी के बाद में क्या होता है कि यह जो लड़का है समझो शादी होने के बाद में वो बूलता है कि मैंने एक बार किया एक बार में कर सका वो दोस्ते में जाता है दोस्त बूलते हम तो लागता है तो कई पेशेंट राते हुगे जो जीज़कते होंगे लेकिन आपको इतना अनुभा है कि पहले आपको लगे सेक्स के बारे में लोग रिचकी चाते हैं बताने कि मैं अगर डाक्टर के पास कि अगर मुझे ये कब जूरी हरे ये मैं डाक्टर के पाई लागता हुगी तो आप कॉंसिलिंग के जरी वह सब उनको मन से दूर देखने माया है कि सबसे ज़्यादा रूट जो होती है वह इस कि आप जो भी समाचार पतल उठाई है पहिन कहीं लिंग्र बढ़ा कीजिए उटा कीजिए संभोग की समय इतना दो घंटे बढ़ाई तीन घंटे बढ़ाई जापनी तेर ये तेर वो तेर तो ये कहां तक सच है तो ये उसमें कोई सच नहीं है ये सब मुरुग बना लेकि कारेक्रम है याना ऐसा कोई भी मतलब आज तक ऐसा कोई भी ऐसी दवाई नहीं है याना कि जो गोली लिया समझो और गोली लिया तो 101 टकका गैरेंडी से उसको कठवर का आएंगी लिंग में ऐसी कोई भी दवाई नहीं है ये पहले बता है कि सिल्दनाफिल जो है उसे कोई लिंगंवर्व गेंद्र नहीं रहता आइसा कूई शान का तेल घोडे का तेल काई का तेल तेल उसका तेल कुछ नहीं रहता उसमें। सिर्फ लूट के रंदे रन्दे है नसमें भी अपने घर्षब भी घ्र्षब को बहिए करा कि इस पाल भार्त विज़्या पर्षि कि योग्या उचित जो सेक्स विश्य सग्यों को उससे सला ले और हालतु में अपने पैसे और मांसिक परिशारी खर्षन करते हुए अच्छी मनुचिकर से सब्बर करें। अपने के साथ में क्यों नहीं हो रहा हुए उनके आपस में क्या चल रहा है। उनके साथ में क्या ऩर्षन क़ण हो रहा हुए ? अपने सब्सक्राइब अगर बतन सब्सक्राण जाती है अगर हमाए अगर का जबिए नमिंट सwe cushy ट्सरे क्में में उक्तुक हो रहा क्या कारण फो सकत्ता एं पर तीसरा सबसे ज्यादा महतोगण है कि लोगों को प्रापर सेक्स करना जिसके मतलब ऐसा इस तरह का सेक्स करना कि जिसमें पत्ने को बहुत खुशी मिलें आनद मिलेंगा ऐसा सेक्स करना लोगों को आता है जिसमें अवरत को जितनी चाहिए उतनी मज़ा आती नहीं है एक अरिश्यादाने हो सब्सक्राइब पत्नी का मतलब जल्दी समझो एक शिगरपतन हो गया और वो शांत हो गया और पत्नी को समयना नहीं हुआ तो उसको क्या लगता है कि आता है इसको जब तक चाहे तक करता है है और निकल जाता है उसकी इच्छ तो पूरी हो जाती है तो उसको इंटरस लगेगा तो आपने जो आपको हस्पीटर में कोई क्या था आप उनको बता थे हैं इस प्रकार के उनको वज़ात है कि इच्छ प्रपर सेक्स कैसा करना इच्छ नहीं है तो इच्छ बड़ा निक कैसे है कि कौन से आसनाम कर सकते कि इसके वज़े से उसको ज़रा आनम मिलेगा या फिर मतलब कुछ तो भी नयापन लगेंगा ऐसा तो उसमें फिर उनका प्राब्लेम सौल हो जाता है आशा है हमारे जितों कारेक्रम आपको अच्छ लगा है राक्टर साब जो इस समस्या से पिलित लोग है जो शर्मात है हिश्की चाहते हैं और अपना ही नुक्सान करके बढ़ते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हम अगर नहीं बढ़ा है तो बिमारी जो है मानसिक हो या शारी को काफी बढ़ जाती है और जब सूद आती है तब तक काफी देर हो चकी तो ऐसे जो ल है उसके लिए प्रॉपर जो स्पिशलिस्ट है जिसको इसमें ज्ञान है तजरुवा है उनसे हिलाज करना जरुई है बाकी बोट बोट लगा के बैठे दे इसमें ज्यादा फसा है जाता है विग्यापन्त के माध्यम से बहुत फसा है जाता है आप यही ट्रें सफर करोगे तो आठ ट्रें के साइड में जित्ती भी दिवाल है वो पुरी मतलब बल्लकुल पेंट की हुई है कुए कौन सी दवाई सेक्स के लिए काम मतलब वो उसमें कामें भी दे सकती है तो लोगों को यह है कि साइंटिफिक रूप से मुझे कहा इलाज हो सकता है वो इलाज करना तो यह एरिया जो है जो सेक्स करके तो उसमें उनको आननुमी मिलेगा जैंजट भी नहीं होंगी जीवन भी अच्छा रहेंगा सुक शान्दी का जीवन हर वेक्ति जी सकता है और यह जो महत पुक्रन हंग है अपने जीवन का उसमें उसको सबलता मिल सकती है और अच्छा इस कारेकरम में कई ऐसे विशे को लेकर ऐसे जवाब दिये जिसों हमारे दर्शक है को कापी संतुष्ट होएंगे आशाए आपको हमारा आरब्य विशे कारेकरम जो में पसना हूंगा हम फिन मिलेंगे एक नए डाप्टर एक नए विशे के साथ तब तक कि रिए प्रस्व तक कि रिए झाल